हेलो एवरीवन, नमस्कार। मैं सौरभ कुमार आप सभी का lawpoint चैनल में स्वागत करता हूं। एंड जो बच्चे मुझे नहीं जानते हैं, मैं बीएससी मैथ और साथ ही साथ एलएलएम, एलएलबी यहाँ Banaras यूनिवर्सिटी से कर रखा हूँ और मैं टीचिंग के क्षेत्र में लगभग 10 साल से टीचिंग कर रहा हूँ, है ना। और विगत पिछले वर्षों में मैंने C U T U G, P G के बच्चों को, B L L B, L L B के बच्चों को और बहुत सारे गाइड गाइडलाइंस, बहुत सारे गाइडेंस मैंने C U T U G के बच्चे, पी जी के बच्चों को दी हैं, ठीक है। आज जो गाइडेंस है, जो नए बच्चे हैं या फिर जो बच्चे अभी 2022 में अच्छा स्कोर नहीं कर पाए, वो भी तैयारी करना चाहते हैं, उनके लिए कि कोचिंग का चुनाव कैसे करें, चाहे वो ऑनलाइन चूज करनी हो चाहे वो ऑफलाइन चूज करनी हो, तो हमें किन किन बातों को बहुत अच्छे तरीके से गौर देना चाहिए और कभी उनको इग्नोर नहीं करना चाहिए। अगर आप इग्नोर करेंगे तो वो उसका खामियाजा आपको भुगतना पड़ेगा, ठीक है। तो ऑनलाइन और ऑफलाइन कोचिंग के चुनाव में हमें क्या करना चाहिए, हालांकि आपके पास ऑप्शन है सेल्फ स्टडीज वर्सेस कोचिंग का, ठीक है। उसमें आने वाले समय में बुक्स की वीडियोस और कैसे सारी चीज़ें और इम्पोर्टेंस होती हैं, दो तीन वीडियो आएंगी, तो उसके बाद आप एक परिपक्व, एक समझदार स्टूडेंट की तरह, है ना, तो आप चूज कर पाएंगे कि क्या चीज़ें सही हैं, ठीक है। आओ ज़रा देखो चुनाव कैसे करें भाई, कोचिंग का चुनाव कैसे होना चाहिए। देखो कोचिंग के चुनाव के लिए सबसे पहले ये तो देखना चाहिए कि वहाँ सिलेक्शन कितना हुआ। देखो कोचिंग के चुनाव का क्राइटेरिया क्या है, सिलेक्शन। अब तो ये सिलेक्शन ओरिजिनल डाटा कैसे मिले, थोड़ा सा ये कंफ्यूजन होता है कि ओरिजिनल डाटा मिल रहा है कि नहीं, ठीक है। तो ओरिजिनल डाटा मिलने में दिक्कत होती है, फिर भी आप थोड़ा सा बिलीव कर लेंगे जो आपको डोमेन में मिल रहा है, जो मतलब जो दिखाई दे रहा है, जो हम देख पा रहे हैं। अब जो हम देख पा रहे हैं वही सच है या नहीं, ये बात तो बाद में डिपेंड करेगी, लेकिन देखो जो दिख रहा है क्या है, ठीक है। तो ये देखो सिलेक्शन, मान लो किसी कोचिंग में सिलेक्शन खूब हुए, ठीक, अच्छी बात है। अब आपको देखना है वहाँ लोग, अगर आप ऑनलाइन कर रहे हैं तो अब पिछले बच्चों से फीडबैक लेंगे, खासकर आपके बगल वाला जो कोचिंग ले चुका है, ठीक, उससे कोई रिलेटिव या फिर कोई और दूर का मित्र, उससे पूछेंगे कि पिछले साल क्या जो वादे किए गए थे, जितने भी चीज़ें कही गई थी, क्या वो सब पूरे हो गए। मतलब वीडियो सही समय पे आई, सब रेगुलर हुआ, टेस्ट हुए, जो भी डाउट सेशन वगैरह वगैरह जो भी होते हैं, जो भी कोचिंग संस्थान में, क्या वो सारी चीज़ें हुई थी जो पिछले क्लास के बच्चे थे। अगर सब कुछ सही हुआ था तब तो इसका मतलब है वो कोचिंग बहुत ही मैनेजमेंट बहुत अच्छा है, बहुत ही पंक्चुअल है, बहुत ही पंक्चुअल, बहुत ही मैनेजमेंट, इसका मैनेजमेंट अच्छा है। तो दो क्राइटेरिया हो गई, दोनों में कोचिंग वो पास हो गई। तीसरी क्राइटेरिया, ठीक है, तीसरी क्राइटेरिया क्या है कि क्या जो पढ़ाया गया था, जो चीज़ें पढ़ाई गई वही चीज़ें आई थी, जो चीज़ें पढ़ाई गई वही वही चीज़ें आई थी। इसका भी, इसका भी आपको उसी चैनल पे जाएंगे, अगर ऑनलाइन ले रहे हैं तो, या ऑफलाइन ले रहे हैं तब भी आप उन बच्चों से पूछेंगे जो प्रीवियस वाले हैं, या फिर किसी भी तरीके से डाटा आप इकट्ठा करेंगे कि क्या जो पढ़ाई गई थी चीज़ें वही आई थी। अगर हाँ, तब तो ये तीसरा क्राइटेरिया भी पास कर जाता है, मतलब तीसरी क्राइटेरिया भी ये कोचिंग संस्थान पास कर गया। ठीक, चौथी और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया, ये तो सब पास कर गए। चौथी और मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया, क्या टीचर्स कौन-कौन थे, क्या वही टीचर थे जो इससे पहले पढ़ाए थे, वही टीचर आपको मिलने वाले हैं या टीचर नहीं मिलने वाले हैं। ये सबसे बेस्ट है कि किस सब्जेक्ट को पढ़ाया गया था जो सबसे ज़्यादा मैच कर गया था, है ना, जो सबसे ज़्यादा फंसे क्वेश्चंस किस सब्जेक्ट में थे, क्या वही सब्जेक्ट के टीचर आपको फिर से वही लोग पढ़ा रहे हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बच्चों, है ना, कोचिंग संस्थान में ये बहुत इंपॉर्टेंट मैच करता है, बात करती है कि एक आदमी है वो सब जगह तो नहीं पढ़ा पाएगा, तो ये देखना पड़ेगा क्या वही टीचर्स आपको पढ़ा रहे हैं। क्लियर? तो ये चौथी क्राइटेरिया हो गई। अगर हाँ तो समझ लो ये डायरेक्शन आपका सही जा रहा है। अरे बात समझ में। तो ये देखो, ये, ये आपको कोचिंग चूज करने से देखना पड़ेगा। और लास्ट, लास्ट और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो इन सबको खारिज करने वाला है, जो इन सबको खारिज करने वाला है वो आप। क्या भाई, वो आप हो, इन सबको खारिज कर रहे हो कि जो टीचर्स, जो टीचर्स ने पहले आपको पढ़ाया था, जो कंटेंट आया ये या सिलेक्शन हुए, है ना, या फिर ये मैनेजमेंट अच्छा था, मैनेज, मैनेजमेंट है ना, मैनेजमेंट अच्छा था, तो सबसे पहले ला-, आप क्या है जिसको बोलते हैं डेमो वीडियोज, डेमो देखेंगे। डेमो वीडियो के बाद ही आप एडमिशन लेंगे। एटलीस्ट आपको देख, ये देखने को मिल जाएगा कौन से टीचर आपको पढ़ा रहे हैं, ठीक, क्या जो टीचर्स पढ़ा रहे हैं वो आपको समझ में आ रहा है। ये कैसे पता चले, आप अंदर से पूछिएगा कि जो टीचर ने पढ़ाया आपको समझ में आया कि नहीं। इसके लिए एक चेकिंग और है कि आप जो, जो कोर्स लेना चाहते हो उसकी बुक पहले ले लें, बुक्स पहले ही ले लें और बुक्स को पहले खुद पढ़ लें। खुद पढ़ने के बाद फिर टीचर से पढ़ें, तो देखो क्या डिफरेंसेस आता है, क्या समझ में आता है, क्या नई चीज़ें सीखने को मिली, क्या आपको जो टॉपिक्स वहाँ नहीं समझ में आए थे यहाँ समझ में आ गए, ठीक। तो ये डोम, डेमो, ठीक है, तो डेमो वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है। तो ये सबसे अगर आपको संतुष्ट करता है, ये हर बच्चों के केस में अलग-अलग होगा, कुछ बच्चों को पसंद आएगा, कुछ बच्चों को बिल्कुल नहीं पसंद आएगा, तो आप अपना चॉइस बदल सकते हैं। आप एक कोचिंग में जा सकते हैं, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, कई कोचिंगों में आराम से डेमो ले लें। डेमो लेने के बाद डिसाइड करें कहाँ पढ़ना है।
इससे क्या होगा कि लास्ट में आप ये देख पाएंगे कि जो कॉम्बिनेशन मिला, मान लो मैं मानता हूँ, एक बात मानता हूँ, ये देखो, मान लो हमें चार टीचर मिले, ता-, चार टीचर में हमने अच्छे से, अगर अच्छे से सारी प्रिकॉशन लेके काम किया, मान लो मुझे तीन बेस्ट टीचर मिल गए और एक टीचर ऐसे ही मिल गए, ठीक, तीन बेस्ट मिल गए, एक टीचर ऐसे ही मिल गए, तो तब भी आपका सिलेक्शन तय है भाई, ठीक। अगर आपने ये सब चेक नहीं किया, मान लो ये उल्टा हो गया, एक अच्छा टीचर मिला, तीन एवरेज टीचर मिल गए, तो भैया सिलेक्शन कहाँ होगा, या दो दो का खेल रह गया तब भी सिलेक्शन आपका नहीं होने वाला है, ठीक। तो जब ये होगा नहीं भाई, ये देखो ये है ये चुनाव, ठीक है, कैसे कोचिंग का चुनाव करें, है ना, ये कोचिंग का चुनाव का क्राइटेरिया है, कोचिंग कैसे चुने, तो इतनी क्राइटेरिया देखो, ये सबसे इम्पोर्टेंट है, ये है ना, और ये, ये दोनों ही क्राइटेरिया बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक, तभी बात बन पाएगी आपके सिलेक्शन 2023 की जर्नी, ठीक, अदरवाइज बिल्कुल नहीं। हालांकि बुक्स के विषय में हम लोग आएंगे, बुक्स के विषय में आएंगे, सारी चीज़ें बताएंगे आपको कैसे कैसे करनी, वो शायद आने वाले दिनों में, अगले या फिर कुछ दिनों में आ जाए, ठीक। तो उम्मीद है बच्चों कि आप ये बात समझ पाए होंगे कि हमें कोचिंग का चुनाव करते समय किन चीज़ों का बहुत बेहतर ध्यान रखना है। छानबीन कर लो, है ना, जल्दबाजी में कोई काम नहीं करना है, आराम से छानबीन करो, उसके बाद आराम से पढ़ाई करो, है ना। समय है अभी एक, एक महीना आपके पास समय है, 15 दिन समय है, 20 दिन समय है, आराम से पहले डिस्कस करो, छानबीन करो, घर वालों से बैठो, बातचीत करो, ठीक है। आएंगे हम लोग अब अगली वीडियो में हम आएंगे, बात करेंगे ऑफलाइन वर्सेस ऑनलाइन कोचिंग, क्या डिफ-, क्या बेस्ट है, अगर आप लेना ही चाहते हैं तो क्या लें, ठीक, उस पर भी आएंगे, लेकिन ये सब छानबीन आपको कर लेनी चाहिए, ठीक है। तो उम्मीद है बच्चों आप इन चीज़ों को समझ पाए होंगे। तो जो बच्चे नए हैं वो पहली बात तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, है ना, शेयर करें और बच्चों को बताएं, हैं, ताकि सारे बच्चे अच्छा डिसीजन ले सकें, है ना, ताकि उन वो जो इन्वेस्ट करें, जो भी चाहे अपना समय, यहाँ देखो आपका दो चीज़ खराब होगा, एक तो समय और साथ साथ आपका पैसा, ठीक है, वो पैसा आपके पेरेंट्स का जो बहुत मेहनत से कमाया गया बच्चों, तो उसको बहुत ध्यान से देखना है, पेरेंट्स का पैसा और आपकी, आपका कीमती समय, तो दोनों को बहुत अच्छे से ध्यान में रख के ही काम करना है, ठीक है। आ रही बात समझ में? जब तक सारे क्राइटेरिया फुलफिल ना हो तब तक एडमिशन लेंगे तो आपको कहीं ना कहीं पछतावा रहेगा, ठीक है। उम्मीद करता हूँ बातें आपको समझ में आई होंगी, है ना। तरीका कई हो सकते हैं, ठीक, आप उस टीचर से बैठ के बात कर सकते हो, ठीक, सर मुझे ये चीज़ें नहीं समझ में आ रही, अच्छे से बात कर सकते हो तो जाके एडमिशन ले सकते हो, ठीक। क्लियर है बच्चों? तो उम्मीद है आपको ये बात भी समझ में आ गई होगी हमें कोचिंग के चुनाव के समय क्या-क्या बातें ध्यान में रखनी चाहिए। तो उम्मीद है आप सभी मस्त और स्वस्थ होंगे और काउंसलिंग के दौर में जो बच्चे पुराने काउंसलिंग करवा रहे होंगे और एडमिशन की आस लगाए होंगे और लगाना भी चाहिए, ठीक है। बाकी आप कुछ ना कुछ अच्छा सोच भी रहे होंगे अब मूव ऑन करने के लिए, फ्यूचर में फिर से बढ़ने के लिए, ठीक है। कुछ ही दिनों में सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, एडमिशन भी बहुत जल्दी हो जाएंगे, ठीक है।
मुझे लगता है कि ये अक्टूबर जाते जाते, या हो सकता है कि नवंबर के कुछ एक सप्ताह उसके बाद आप फ्री होंगे कुछ चूज करने के लिए, तो बिल्कुल चूज करिए और मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। हाँ, लेकिन जाते जाते चैनल को शेयर, सब्सक्राइब, लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और जो आप करते नहीं हैं, ठीक, अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये जो इम्पोर्टेंट information है वो कैसे आपको मिलेगी, है ना। तो बच्चों आपको ये खुद रिस्पॉन्सिबल होना चाहिए कि सर की मेहनत जो है वो जाया ना जाए, उनको इतना अप्रिसिएट किया जाए ताकि वो हमेशा मोटिवेटेड रहें और हमें एक सही गाइडेंस, मार्गदर्शन देते रहें, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा अपने आप को मेंटोर बोलता हूँ, पथ प्रदर्शक, नॉट टीचर, क्योंकि टीचर जो होता है वो एक सामने वाले व्यक्ति को, स्टूडेंट को ना बदल देता है ना, सिर्फ नॉलेज में नहीं, उसके व्यक्तित्व, उसके विचार, उसके बिहेवियर। शायद ऐसा मैं कुछ बच्चों को सा-, साथ ही कर पाया हूँ ना, जो पिछले बच्चे हमसे जुड़े थे, मैंने कुछ ही बच्चों के साथ ऐसा कर पाया क्योंकि वो मुझसे बहुत ज़्यादा अटैच थे, सारे बच्चों के साथ नहीं कर पाया। तो इसका मतलब क्या है, मेंटोर। अभी मैं सिर्फ पथ प्रदर्शक हूँ, जब आप मेरे सामने होंगे तो उम्मीद नहीं, पूरा गारंटी दूंगा कि जितने भी बच्चे होंगे उनके विचार में, उनकी सोच में, उनके लगन में, उनके परिश्रम में और उनके भविष्य में और उनका टारगेट एकदम सटीक और क्लियर होगा। ये मेरा आप सभी से वादा है। तो उम्मीद करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और एकदम एनर्जेटिक फील करिए। मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। मिलेंगे फिर, लेते हैं आपसे आज का अलविदा। Thank you.